नमस्कार, स्वागत है आपका Doctor Saheb में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। इस वक्त मेरे बगल में बैठे हैं डॉक्टर अजय कुमार, जो यूरो, यूरोलॉजिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के पूर्व अध्यक्ष हैं। इसके अलावा वो पारस एचएमआरआई पटना के डायरेक्टर भी हैं और साथ ही साथ वो पाम व्यू हॉस्पिटल्स पटना के यूरोलॉजिकल कंसल्टेंट भी हैं। आज हम Doctor Saheb से विशेष रूप में बात करने वाले हैं महिलाओं में जो आम यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स होती हैं, जिन्हें लेकर उन्हें जानकारी नहीं होती और जिसकी वजह से उन्हें और कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है, उन बीमारियों को जानने की कोशिश करने वाले हैं। सबसे पहले तो Doctor Saheb नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं सबसे पहला सवाल यही पूछना चाहूँगी कि महिलाओं में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स आखिर क्या है?
महिलाओं में स्पेसिफिकली यदि पूछोगे, ऐसे तो जितनी बीमारियां मूत्र जनन रोग प्रणाली की है वो महिलाओं में हो सकता है, लेकिन जो ये स्पेसिफिक क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है, आ, क्योंकि जो महिलाएं ये जिसको कहते हैं मेनो प्री मेनोपॉजल महिलाएं, सेक्सुअली एक्टिव फीमेल, उनको जो यूरिनरी ट्रैक्ट में जो बीमारी होती है, और एक पोस्ट मेनोपॉजल विमेन उनको जो बीमारी होती है, दोनों के दो कारण भी हैं और दो तरह से हम लोग इलाज करते भी हैं।
जी। जी।
तो अब आइए, जो महिलाएं प्रोडक्टिव एज में है, उसको हम लोग प्रोडक्टिव एज कहते हैं, तो यंगर गर्ल माने जिसको कहते हैं नवयुवतियों से लेकर के मेनोपॉजल एज तक की महिलाओं को समस्याएं होती हैं पेशाब की। तो जनरली वो लोग आएंगी दो चीज़ लेकर के, जल्दी जल्दी Doctor Saheb पेशाब होता है, पेशाब में जलन बहुत होता है, ये कॉमन है, फ्रीक्वेंसी डिस्यूरिया, हम लोग इसको कहते भी हैं फ्रीक्वेंसी डिस्यूरिया सिंड्रोम।
जी। जी।
सिंड्रोम क्या होता है? ये बीमारी नहीं होती है। सिंड्रोम का मतलब होता है कई तरह की समस्याएं हैं उसको मिला करके, जो कि कॉमन रहता है एक ही तरह के ये, उसको मिला करके बात करते हैं तो कहते हैं सिंड्रोम। तो वही है फ्रीक्वेंसी डिस्यूरिया सिंड्रोम जो होता है।
जी।
अब देखिए फ्रीक्वेंसी डिस्यूरिया सिंड्रोम का, अच्छा कोई कोई आवेगी कहेगी हमको बीकोलाई होता है, बड़ी बीकोलाई हो रहा है Doctor Saheb, वो, वो बड़ी डॉक्टर के दिखाए, खाली दवाई देते हैं, हमारा बीकोलाई नहीं ठीक होता है।
जी।
ये B coli is not the cause, it is the you know it is the cause of the problem. लेकिन उनको तो पूछना है उन कि आपको बी कैसे मालूम हुआ कि बी कोलाई होता, जांच हो लई।
जी।
अब ये इतनी बात कहने के बाद अब सीधे हम साइंटिफिक बेसिस पर आते हैं।
फ्रीक्वेंसी एंड जलन, दो चीज़ें जो है पेशाब के रास्ते में इन्फेक्शन की वजह से हो सकता है या बिना इन्फेक्शन के भी हो सकता है।
जी।
जल्दी जल्दी पेशाब होना यंग लड़कियों में, महिलाओं में या वयस्क महिलाओं में भी कभी कभी होता है कि कोई यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन नहीं होता है और कहेंगे हमारा खाली पेशाब होता है।
जी।
बहुत से ठीक से पूछोगी क्वेश्चन तो कहे कि पेशाब जो हमारा है ना दिन में बड़ी बार करते हैं, रात में नहीं उठते हैं। अरे भाई, तो यदि आपका पेशाब का थैली सूजा हुआ है, पेशाब का रास्ता सूजा हुआ है, तो दिनवा में सूजल रहेगा, रतवा में आपके साथ सूत जाएगा हैं?
जी। जी।
यदि दिन भर पेशाब ज़्यादा होता है तो रातों में उठना पड़ेगा पेशाब के लिए, और जब ये हुआ तो वो कारण होता है मानसिक रूप से।
जी। जी।
जैसे लड़कियां हैं, वो एग्ज़ाम देना है, एग्ज़ाम के टाइम में उनका पढ़ने का टाइमिंग, सोने का टाइमिंग सब गड़बड़ा रहता है, एंग्जाइटी बहुत रहती है।
जी।
तो उस समय है कि अब रात में रह रह कॉफ़ी पिएगी, चाय पिएगी, यही करेगी, पढ़ना है।
जी।
तो मालूम हुआ कि अब कॉफ़ी चाय पिएगी तो रात में तो पेशाब तो कई बार होगा ही, ठीक से सोएगी नहीं, दिन में सोने जाएगी तो वहाँ जल्दी जल्दी पेशाब होगा। मानसिक रूप से जहाँ टेंशन हुआ तो पेशाब जल्दी जल्दी होता है।
जी।
कभी तुम देखती होगी तुम्हारे मन लायक कोई फुटबॉल मैच हो रहा है या कोई भी टीवी में प्रोग्राम चल रहा है, तो लगता है कि अरे गोल करेगा, गोल के, तब तक लगता है कि यार जरा रुको यार, जरा पेशाब करके आते हैं।
जी।
वो पेशाब लगल रहे चाहे नहीं लगल रहे, वो जाएगा। एक्साइटेड जब होगा तो होगा।
जी।
इंटरव्यू में जाने के पहले आदमी इंटरव्यू में बैठा रहता है, हमारा अच्छा मेरा नंबर छः नंबर है, तो दो नंबर जा रहा है तो फिर एक बार पेशाब करके आ गए, चार नंबर जा रहा है तब आ गए कि कहीं उस समय लग न जाए।
जी। जी।
ये एंग्जाइटी स्टेट है। और मैक्सिमम लड़कियां, यंग लेडीज या प्रोडक्टिव हो नॉन प्रोडक्टिव, ये एक फैक्टर होता है।
जी।
और उसके साथ यदि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो जाए तब तो बुझिए कि सोने में सुहागा है, वो बेचारी परेशान हो जाती है।
जी। जी सर।
तीसरा फैक्टर है सामाजिक फैक्टर।
जी।
घर की नई बहू या जिस औरत को कन्फाइन कर दिया घर के अंदर, जो बहुत तेज थी और ये थी, घर में लोग प्रताड़ित कर रहे हैं, हस्बैंड बिना मतलब का फालतू बतिया रहा है, ये सामाजिक परिवेश है। उस सामाजिक परिवेश में वो बेचारी का कुछ नहीं, पेशाबे जल्दी जल्दी होते रहता है, हड़बड़ाया हुआ और कई तरह की चीज़ें हैं।
जी।
इसलिए सिर्फ यूरिनरी ट्रैक में एक बैक्टीरिया का घुसना ही महिलाओं में जल्दी जल्दी पेशाब होने का कारण नहीं है।
जी।
सामाजिक परिवेश, अपना मानसिक स्थिति, ये सब मिला के होता है।
जी।
इसके अलावा यदि मान लिया थोड़ी एडल्ट महिला हो गई, चालीस पैंतालीस साल का डायबिटीज़ हो गया, अनकंट्रोल्ड है, नहीं पता है कि हमको डायबिटीज़ है, घर का आदमी दिखाई वो नहीं करता है, निगलेक्टेड रहती है लेडीज, अब वो बेचारे बार बार पेशाब करे, बार बार पेशाब करे, चूँकि डायबिटीज़ के चलते उसका हो रहा है।
जी। जी।
तो ये सब सारी समस्याएं होती हैं। इसमें ध्यान देने की यही एक ही ज़रूरत है, वो डॉक्टर को, डॉक्टर के क्लिनिक में, जनरल डॉक्टर के क्लिनिक में जाएगा, भीड़ इतनी रहती है, डॉक्टर साहब बड़ी जल्दी जल्दी पेशाब हो रहा है, तनी तनी कभी कभी जल्दी, अच्छा यूरिन रूटीन कल्चर करा लीजिए। अब यूरिन रूटीन जब वो देने गई तब उसकी कहानी सुनिए। यूरिन तो पेशाब के थैली से जो निकलता है उसको आपको देना चाहिए प्रॉपरली कलेक्ट करके।
जी। जी।
तो वो पहले तो आजकल तो डिब्बा देने लगा है, पहले तो ट्यूब देता था। इमेजिन करो डिब्बा हो या ट्यूब हो, एक महिला को कहे कि बाथरूम जाइए तो पेशाब जमा करिए, और भी थोड़ा सा मैंने वैसा बाथरूम वगैरह नहीं हो, डिब्बा खोली, उसका अथी ढक्कन अलग रखी, अब उसको एक हाथ में पकड़ी, एक हाथ में साड़ी उठाई, पेशाब करने लगी, फिर उसको अंदर ले गई, फिर सारे उसी में काका झंझट हुआ।
जी।
समझने का बात है कितना वो कंटामिनेटेड हो गया।
जी।
और ले करके, चाहे यदि मोटी औरत है या उस तरह के उस एरिया की बनावट है कि ठीक से वो कलेक्ट नहीं कर पाई, और उस वो एरिया यदि गंदा रहा है तो पेशाब निकला और उस गंदे एरिया से होते हुए यूरिन में गया। अब जब टेस्ट कराइएगा, अब वही है, वो पंचुआ करने का बीमारी है, पंचुआ करके साथ में की तो उसका अलग प्रॉब्लम हुआ, मल मल द्वार से गंदगी सब सामने चली आई।
जी। जी।
औरतों को हमेशा मल द्वार की सफाई आगे से पीछे करनी चाहिए, पीछे से आगे नहीं करनी चाहिए। अब वो हर बार यूटीआई यूटीआई निकलेगा, जबकि एक्चुअल यूटीआई उसको नहीं है, प्रॉब्लम कहीं और है, सामाजिक और मानसिक परिवेश।
जी।
तो समय देना चाहिए। आजकल एक नई तकनीक आई है चिकित्सा करने की, उसको कहते हैं पर्सन सेंट्रिक मेडिसिन।
जी।
हर व्यक्ति का इंडिविजुअल ये है, ये क्या कहते हैं, प्रॉब्लम है, पर्सन पर्सन को सेंटर करके तब इलाज कीजिए। एक ही चीज़ नहीं, कंप्यूटर की तरह कीजिए। महिला आई, आने के बाद उसका पर्सनल हिस्ट्री लीजिए, उसका सामाजिक पारिवारिक परिवेश लीजिए, उसका हस्बैंड ये आया है। कभी कभी देखिएगा हस्बैंड आए नहीं करेगा,
जी।
वो ले जाही, दिखा दें, इसका मतलब शी इज बीइंग नेग्लेक्टेड.
जी। जी।
बहुत महिलाएं तो ऐसी आती हैं कि तनी पटना आई, इतनी उसको वकअप कर दिया गया, एक दो बार सिनेमा में यहाँ देखी, मिजाज मस्त हो गया, बीमारी। और एंटी डिप्रेशन, मेरी मैक्सिमम महिलाएं ठीक होती हैं एंटी डिप्रेशन ड्रग्स, इतना खुश रहती हैं कि अरे डॉक्टर साहब डिप्रेशन रहता है। तो ये सब अनमास्क होता है फ्रीक्वेंसी डिसोरिया में। तो उसको करने के लिए डॉक्टर को बहुत ही पेशेंस के साथ उससे बात करनी चाहिए। कभी-कभी तो बात नहीं करती है, तो हम लोग एग्जामिन करने के लिए जब दूसरे कमरे में ले जाते हैं, क्योंकि वहाँ सास भी रहती है सब, तो सारी बात बतावेगी क्या समस्या उसको हो रही है, क्या करे वो, तो पता है।
जी।
तो वो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है कि डॉक्टर का काम है, यदि आपके पास फुर्सत नहीं है तो ऐसे स्पेशलिस्ट के पास भेजिए जिसको फुर्सत है और फुर्सत में इन लोगों को देखे, नहीं तो इतना मोटा मोटा पोथा लेके आता है। दूसरा, यूरिन कलेक्शन तक करने का तरीका, अपने सुपरविजन में यूरिन कलेक्ट कराइए। जिसको रिकरेंट यूटीआई होता है, हम लोग के आते हैं तो हमारे यहाँ नर्स इंट्राइटिस को साफ करती है, सेलाइन से साफ करके ड्राई करती है और तब यूरिन कलेक्ट करती है। कभी-कभी हम लोग छोटा कैथेटर भी अंदर डलवा देते हैं और उससे डायरेक्ट यूरिन आता है, कलेक्ट करते हैं, मालूम हुआ ये नहीं है कुछ।
जी। एक सवाल सर अगला मैं ये करना चाहूँगी कि फ्रीक्वेंट यूरिनेशन और अर्जेंसी जो होती है यूरिनेशन की, इन्हें किन बीमारियों का संकेत समझा जा सकता है? जैसे आपने बताया कि मानसिक तनाव तो एक इसका बहुत बड़ा कारण है ही, लेकिन क्या ये जो फ्रीक्वेंट यूरिनेशन होती है, ये जो अर्जेंसी हो जाती है यूरिनेशन की, क्या वो और बड़ी बीमारियों की तरफ इशारा करती है कभी?
एकदम सही करती है।
जी।
जब हम लोग इन्वेस्टिगेट करते हैं, वो खाली बीकोलाई का दवाई लिखने से काम नहीं चलने वाला है। इन्वेस्टिगेट दैट वुमन. और ये जो मानसिक परिवेश है स्थिति और सामाजिक परिवेश की बात जो है, ये तब आनी चाहिए जब हम ये रूल आउट कर लें कि अंदर कोई बीमारी खास नहीं है पेशाब के थैली के अंदर, तो वो पहले हम कर लेते हैं, यूरिनरी यूरिन कलेक्शन प्रॉपरली करते हैं, उसकी जांच करते हैं, अल्ट्रासाउंड करते हैं, ब्लड टेस्ट करते हैं, और ज़रूरत पड़ती है तो दूरबीन से अंदर देखते हैं, अन्य बड़ी बड़ी जांच करते हैं।
जी।
अरे अंदर इन्फ्लामेशन हो सकता है, कई तरह की ट्यूबरकुलोसिस हो सकता है, और कई तरह के स्टोन्स हो सकते हैं, कई तरह की बीमारियां होती हैं जिसमें फ्रीक्वेंसी डिसूरिया हो सकता है। उनको रूल आउट करने के बाद ज़्यादातर महिलाओं में जो समस्या होती है, मैंने इसलिए बताया कि ये ये आपको, मैं तो पूरा यूटीआई इन फीमेल पंद्रह मिनट में समझा नहीं सकते हैं, तुम भी हड़बड़ाई होगी कि ये बोले जा रहे हैं तो वो तो समझाने में हमको कई चैप्टर लगेगा, लेकिन अवेयरनेस लोगों में, समाज में होना चाहिए।
जी। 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 जी।
इसके लिए वीडियो है, इसके लिए मैंने कुछ बातें बताई। हमारा काम है कि पूर्ण रूप से जांच करके जो अंदर बीमारी है, सूजन है, कैंसर है, स्टोन है, उसको रूल आउट कर दीजिए, और उसके बाद भी प्रॉब्लम है तो आप जानिए कि कहाँ प्रॉब्लम है, उसको ठीक से करके और उसका इलाज कर दीजिए, ठीक हो जाएगी।
जी। एक अगला सवाल अब मैं ये पूछना चाहूँगी कि जो फ्रीक्वेंट यूरिनेशन होती है, यूरिनेशन को लेकर जो अर्जेंसी होती है, तो उसे कंट्रोल करने का कोई तरीका है? कोई तरीका है कि बार-बार ऐसे वॉशरूम का इस्तेमाल ना किया जाए और तो उस चीज़ को संभाल ले, अगर ये मानसिक तनाव की वजह से हो रहा है तो?
बहुत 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 बढ़िया क्वेश्चन पूछी हो।
जी।
ये हम लोग का इलाज का एक पार्ट है। जब सारी चीज़ हमने कर ली, कुछ नहीं मिल रहा है, फिर भी वो दिन भर पेशाब करने जा रही है।
जी।
ज़्यादातर ऑफिस जाने के पहले पाँच बार जाएगी, ऑफिस में जब तक रहेगी उतना नहीं जाएगी, फिर वहाँ से निकले शाम में घर का उसको तनाव हुआ कि बाप रे बाप बच्चा सब है, ये है, वहाँ देखना है, फलना करना है, और वहाँ पहुँचते फिर तो ये कहते हैं मानसिक तनाव। उसके लिए हम लोग करते क्या हैं, महिलाओं को सिखाते हैं, कुछ दवा तो देते ही हैं जिसके चलते तनाव उनका घटे और पेशाब की थैली थोड़ी शांत हो, उसके लिए दवाएं हैं। उसके साथ हम लोग करते हैं, उसका नाम है फ्लुएंस रेजीम।
जी।
उसमें होता क्या है कि महिलाओं को कहते हैं कि भाई कितनों जोर से पेशाब लगे तुमको, कम से कम एक घंटा रोको। कोनो कोनो कहे जल्दी जल्दी, डॉक्टर साहब ये तो रुकबे नहीं करता, हम रोको, योगाभ्यास टाइप की चीज़ नहीं, हमको रोकना है, चाहे हो जाए तो हो जाए। दो हफ्ता तक ऐसा करो, एक दो हफ्ता तक एक घंटा रोक सको तो उसको बढ़ा के दो करो, अढ़ाई करो, तीन करो, साढ़े तीन करो, मैक्सिमम चार, उससे ज़्यादा नहीं, तीन साढ़े तीन भी हो जाए तो यू अचीव.
जी।
जानती हो क्या होता है जब हम लोग बोलते हैं, एक बार इंग्लैंड में मैं था, एक औरत थी, उसकी स्थिति वही थी, मानसिक रूप से वो करती थी।
जी।
मैंने उसको ये जो समझाया तो एक तरह से हमको मारने दौड़ी, बोले कैसे हो जाएगा, how do you think doctor, I can, I can't hold it for more than half an hour and you are telling me like that.
ji.
हम कहे कि well if you want treatment by me you have to follow it, you please.
ji.
फिर रिक्वेस्ट किए कि तुम फॉलो करो, मेरी बात मानो।
एक महीना या डेढ़ महीना के बाद उसको बुलाए थे, ऐसा ना बड़ा चॉकलेट के डिब्बा, अब आजकल तो बिहार में बंद है वो सब चीज़, एक बोतल स्कॉच मेरे लिए लेके आई कि डॉक्टर हम obliged, I am fine, I can hold it for three hours.
जी।
तो ये इसको हम लोग फ्लुएंस रेजिम कहते हैं।
जी।
एक्सरसाइज कर, मेंटल बायो फीडबैक से उनको जो है सो ठीक करने की कोशिश करते हैं।
जी। तो देखा आपने कि कैसे डॉक्टर साहब ने महिलाओं में होने वाली सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम को इस तरीके से हमें समझाया है, जिसके पीछे का एक सबसे बड़ा मुख्य कारण अभी भी मानसिक तनाव ही बताया जा रहा है। तो ऐसे में महिलाओं के लिए ज़रूरी है कि वो अपने डॉक्टर से अगर ऐसी कोई समस्या उन्हें सामने आ रही है उनकी, तो उन्हें अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, प्रॉपर मेडिकेशंस करनी चाहिए। इसके साथ साथ मानसिक तनाव की वजह से जब ये बीमारी होती है तो उसके लिए जो प्रोसीजर समझाया जाता है उसे भी ठीक तरीके से फॉलो करने की आवश्यकता है। इस वीडियो में आप सभी के लिए इतना ही। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप इसे यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप कमेंट बॉक्स में हमें ये भी बता सकते हैं कि Doctor Saheb से आपके और क्या सवाल हैं। धन्यवाद।